ठंड में ठिठुरते हुए कुछ बच्चे, जिनकी जात का पता न मजहब का, वो अपने पेट की आग बुझाने के लिए कूड़ा बीन रहे थे। उनमें सबसे बड़ी थी हिमानी। वो बच्चे नहीं जानते थे कि उनका घर बार, माँ बाप या कोई रिश्तेदार हैं या नहीं, लेकिन आपस में भूख के रिश्ते ने उन्हें एक परिवार की तरह जोड़ा हुआ था।
क्यों रे पपलू, आज तो बड़ा खुश नजर आ रहा है, क्या कोई खजाना मिल गया?
हाँ दीदी, आज मुझे खजाना मिल गया। ये देखो, जूते बिल्कुल मेरे नाप के हैं। अब मुझे ठंड में नंगे पैर नहीं रहना पड़ेगा।
पपलू, पैरों को तो ठंड से बचा लेगा, लेकिन रात में जो फुटपाथ पर सिर से पैरों तक ठंड लगेगी उससे कैसे बचेगा?
उनकी बात सुनकर दो तीन बच्चे और उनके पास आकर खड़े हो गए। उनमें से एक लड़की चकोरी बोली,
दीदी, क्या हमारा कभी घर नहीं होगा? हम लोग क्या क्या जीवन भर कूड़ा बीनकर पेट भरते रहेंगे और फुटपाथ पर पड़े रहेंगे?
मैं एक दिन बड़ा होकर सबके लिए एक बड़ा सा घर बनाऊंगा।
लेकिन सैंटी, हमारे पास बड़ा होकर घर बनाने के लिए पैसे कहाँ से आएंगे?
ये कहकर मोना सबकी तरफ मासूमियत से देखने लगी। हिमानी की आंखें भर आईं। उसके पास इन मासूम बच्चों के सवालों का कोई जवाब नहीं था। तेरह साल की हिमानी इन बच्चों की बड़ी बहन की तरह देखभाल करती थी। पूरा दिन प्लास्टिक, लोहा और कागज बीन कर वो कबाड़ की दुकान पर बेच देते और उन पैसों से वो जो भी खाना खरीदते, हिमानी उसे माँ की तरह सारे बच्चों में बराबर बांट देती। वो सब साथ खाते, साथ सोते, साथ रहते और साथ ही काम करते। एक दिन हिमानी उन बच्चों के साथ पुल के नीचे बैठी हुई थी, क्योंकि बाहर फुटपाथ पर बहुत ज्यादा सर्दी लगती थी। तभी वहां दो शराबी आकर बैठ गए और बोले,
अरे वाह, क्या खूबसूरत बला है। इसे फुटपाथ पर नहीं, अरे हमारी दिल की रानी बनकर रहना चाहिए। हमारे साथ चलोगी रानी, तुम्हें अपनी दिल की रानी बनाकर रखूंगा। अरे गरीबी में ये रंग रूप है तो अमीरी में तो जलवे होंगे, जलवे।
हिमानी डरी हुई इधर उधर देखती रही कि क्या पता कोई आ जाए और उसे इन लोगों से बचा ले।
दीदी चलो यहाँ से, यहाँ तो ये गंदे लोग हैं, हमें बहुत डर लग रहा है।
दीदी चलो ना, ये देखो आपको कैसे घूर कर देख रहे हैं।
दीदी आप चुप क्यों हैं? इन्हें भगाती क्यों नहीं?
हिमानी उन्हें देखकर खुद सहमी हुई थी। इस समय वह खुद को बहुत ही असहाय और मजबूर महसूस कर रही थी।
उसे खुद से ज्यादा इन बच्चों का डर था कि कहीं ये लोग इन बच्चों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। वह धीरे से पपलू और चकोरी का हाथ पकड़कर उठी और चलने लगी। पीछे से मोना और सैंटी भी चल दिए। वो शराबी उनके पीछे पीछे चलने लगे। हिमानी तेज दौड़ी, वो शराबी भी और तेज दौड़ने लगे। तभी बहुत सारे कुत्ते भौंकने लगे। कुत्तों की आवाज सुनकर उधर चौकीदार आ गया और शराबी उसे देखकर डरकर भाग गए। उनके जाने के बाद हिमानी डर के मारे रोने लगी।
दीदी रोती क्यों हो? वो लोग चले गए।
<laughs> आज तो चले गए, लेकिन कल का क्या भरोसा? क्या पता कि कल हम अपने आप को ना बचा पाए।
दीदी, अगर हमारा घर होता तो हम उसमें सुरक्षित महसूस करते, लेकिन हम बेघर हैं। ऐसे लोग हमें हमेशा ऐसे ही सताते रहेंगे।
सही कहता है पपलू, सिर पर छत होना बहुत जरूरी है। हमें कुछ ऐसा करना ही पड़ेगा कि हम एक घर बना सके और उसके लिए कोई तरकीब निकालनी पड़ेगी। अगले दिन सुबह ग्यारह बजे वहीं पास में ही एक शादी का प्रोग्राम था।
अरे दीदी देखो, वहाँ टेंट लगा है, लगता है कि बड़े लोगों की शादी है।
शादी है तो क्या मतलब? तुझे क्या उन्होंने कार्ड दिया है या तू उनका रिश्तेदार है?
आप तो दीदी हमेशा बेइज्जती मार देती हो। सही तो कहता है दीदी पपलू, शादी है तो खाना भी होगा और खाना होगा तो बचकर बर्तनों में बाहर भी आएगा।
कितने भुक्खड़ हो तुम लोग। सुबह तो हिमानी दीदी ने नाश्ता कराया था, फिर से खाना।
सुनो, मुझे अच्छा नहीं लगता, बहुत तकलीफ होती है जब तुम झूठे पत्तलों से खाना उठाकर खाते हो। काश मैं तुम्हें ऐसा खाना साफ सुथरा खिला पाती, लेकिन रहने दो, अभी काम का टाइम है, जल्दी चलो, ठंड हो रही है।
दीदी रुको ना, बहुत दिन हो गए कुछ मीठा नहीं खाया। ये शादी वाले पत्तलों में रसगुल्ले और रबड़ी जलेबी भी होती है और दीदी gajar ka halwa भी होता है। दीदी आप मत खाना, हमको तो खाने दो।
हिमानी उनकी आंखों में कुछ अच्छा खाने की उम्मीद देखकर उन सबसे हार गई और उनके साथ वहीं बाहर बैठ गई। वो सब बच्चे इस इंतजार में बाहर ही बैठे थे कि शादी खत्म हो और जूठे बर्तन बाहर फेंके ताकि वो उनमें बचा जूठा खाना खा सके। आंखों में इंतजार लिए वो बैठे ही थे कि अंदर से सूट बूट में एक आदमी बाहर आया और बोला,
ए बच्चों, तुम यहाँ कैसे बैठे हो?
आ, कुछ नहीं, बस ऐसे ही बैठे हुए हैं।
अच्छा एक काम करो, अंदर से सारे डिस्पोजल बर्तन बाहर फेंक कर साफ कर दो, क्योंकि बारात आने वाली है। मैं तुम्हें उसके लिए पैसे दूंगा।
क्या खाना भी मिलेगा?
हाँ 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 हाँ, खाना भी मिलेगा।
सारे बच्चे अंदर टेंट में गए और सारा हॉल फटाफट से साफ करने में जुट गए।
चकोरी देख, पत्तल में चिली पनीर भी है।
मेरे मुंह में तो बहुत पानी आ रहा है।
फिलहाल मुंह बंद रख और सफाई करा, उसके बाद खाने की बात करना। सारे बच्चे खाने पर ही क्यों चिपके हो? कुछ ये बोतलें भी उठा लो। दीदी, ये देखो कितनी सारी बोतल। आज हमें कुछ बीनना नहीं पड़ेगा, इन्हें बेचकर बहुत सारे पैसे मिलेंगे। हाँ हाँ चकोरी, लगता है आज का दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। तुम बोतलें एक तरफ इकट्ठी करो, तब तक मैं मालिक से कुछ और काम पूछती हूँ। अंकल, क्या कुछ और काम है?
अभी कोई काम नहीं है, बारात आ जाएगी तब एक बार और सफाई कर देना। अभी तुम खाना खा लो, जाते समय मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा।
बच्चों ने आज मुद्दतों बाद पेट भरकर अच्छा खाना खाया था। वो बहुत खुश थे। वहां से उन्होंने सारी बोतलें इकट्ठी करी और लेकर चल दिए। हिमानी ने रास्ते में देखा कि एक छोटा सा बच्चा प्लास्टिक की बोतलों को जोड़कर घर बना रहा है।
पपलू, चकोरी, जरा रुको तो, देखो वह बच्चा कैसे बोतलों को खड़ा करके घर बना रहा है।
हाँ दीदी, इस बच्चे में तो बहुत दिमाग है।
पागल है तू, बात समझता नहीं है कि मैं क्या दिखाना चाह रही हूँ। हमारे पास इतनी सारी बोतलें हैं, तो क्यों ना हम भी अपने लिए एक प्लास्टिक की बोतलों का बड़ा घर बनाएं? हाँ दीदी, मैं और सब बच्चों से भी बोल दूंगी कि वो हमारे लिए बोतल इकट्ठी करें। तो चलो जल्दी घर बनाने के लिए हम जगह ढूंढते हैं।
उन्होंने अपने लिए एक ऐसी जगह ढूंढी जहां वो घर बना सकते थे। सारे बच्चों ने मिलकर बोतल जमा करी और एक बड़ा सा घर बनाया। अपनी मेहनत से बनाए गए प्लास्टिक की बोतल का घर देखकर बच्चे बहुत खुश थे।
बच्चों, हम सब इसमें आराम से सो सकेंगे। अब हमें किसी का डर नहीं रहेगा, क्योंकि अब हमारे पास अपना एक घर है, प्लास्टिक की बोतलों का घर।
प्लास्टिक का घर देखकर लोग तो हैरान हो गए और ये बात पूरे शहर में फैल गई। जब ये बात मंत्रियों तक पहुंची तो वो उनका घर देखने आए।
भाई बच्चों, मैं बहुत खुश हूं। ऐसा करके तुमने अपने लिए घर ही नहीं बनाया, बल्कि हमारे देश को भी प्लास्टिक प्रदूषण से मुक्त किया है। समाज को संदेश दिया है कि प्लास्टिक की बोतलों का इस्तेमाल करके हम अपने पर्यावरण को कैसे शुद्ध रख सकते हैं। इसलिए मैं तुम्हारे इस प्लास्टिक की बोतलों के घर को बढ़ावा देकर ऐसे और घर बनवाना चाहता हूं। तुम्हें इसके लिए इनाम दिया जाएगा।
चारों तरफ से तालियों की आवाज गूंजने लगी। मंत्री जी ने सभी अनाथ और बेघर बच्चों का दाखिला अच्छे स्कूल में करा दिया और उन्हें खाने पहनने की सारी सुविधाएं दी गईं। गरीब बच्चों के प्लास्टिक की बोतल का घर एक मिसाल बन गया।
एक दिन गीता का पति काम पर जाता है तो एक सड़क हादसे में उसकी मौत हो जाती है। गीता दुखी होकर कह रही है,
हे भगवान, ये तूने मुझ गरीब पर क्या पहाड़ तोड़ा। अगर प्राण ही लेने थे तो मेरे ले लेता, कम से कम मेरी बेटियों का पेट पालने वाला तो जिंदा रहता।
बूढ़ा बद्री बोला,
बहू, अब रोने से क्या होगा बेटी, मैं तो अभी जिंदा हूं ना, तुम सबका ख्याल मैं रखूंगा।
यह कहकर बूढ़ा बद्री फूट फूट कर रोने लगता है। उसे रोते देख गीता खुद पर काबू करते हुए कहती है,
बापू, आप तो मर्द हैं, क्या आप इस तरह रोते अच्छे लगते हैं?
महेंद्र बद्री का इकलौता बेटा था। महेंद्र की अचानक मौत से बद्री के परिवार पर संकट का पहाड़ टूट पड़ता है। महेंद्र की दो बेटियां हैं। अब उनको पालने की जिम्मेदारी बूढ़े बद्री के कंधों पर आन पड़ती है। रोते रोते बद्री अपने बेटे के ख्यालों में खो जाता है।
बापू, मैंने पक्का घर बनवा दिया है। अब सर्दियों में कितनी ही ठंड क्यों ना पड़े, हम सब चैन की नींद सो पाएंगे।
बद्री बोला,
घर तो तू बनाकर चला गया बेटा, पर अब इस घर में रहने वालों के लिए दाना पानी कहां से आएगा?
महेंद्र की मौत के बाद बद्री और उसकी बहू गीता अपनी गाय का दूध बेचकर किसी तरह अपने परिवार का पेट पालने लगे तो अचानक एक नई मुसीबत आन पड़ी। एक दिन सुखिया लाला अपने कुछ आदमियों के साथ बद्री के घर आया और कहने लगा,
कसम तिजोरी की, क्यों बे बदरी, लाला का पैसा लेकर भूल गया क्या?
कौन सा पैसा लाला? मैंने तुमसे पैसा कब लिया?
कसम तिजोरी की, अरे तूने नहीं, तेरे बेटे ने लिया था। तेरे लिए ये पक्का घर बनवाने के लिए पूरे बीस हजार का कर्जा लिया था।
लाला की बात सुनकर गरीब बद्री और उसकी बहू गीता की तो जैसे जान ही निकल जाती है। गीता सुखिया लाला से कहती है,
पर पर इस समय हम कर्ज चुकाने की हालत में नहीं है लाला। सर्दियां आने वाली हैं और कहीं मजदूरी भी नहीं मिल पा रही है।
पर कर्ज देने से मना नहीं करते लाला, हमें कुछ मोहलत दे दो, हम सर्दियों के बाद तुम्हारी पाई पाई लौटा देंगे।
कसम तिजोरी की, एक महीने की मोहलत दे रहा हूँ, एक महीने बाद फिर आऊंगा।
यह कहकर सुखिया लाला चला जाता है। मगर लाला के कर्ज के चलते गीता के दिन का चैन और रातों की नींद हराम हो जाती है। रात को वह अपनी सोती हुई बेटियों को देखते हुए कहती है,
पता नहीं सर्दियां आने तक हम सबके सिर पर यह छत रहेगी भी या नहीं। अगर लाला ने हमसे घर छीन लिया तो तो कड़कती ठंड में मैं अपनी बच्चियों को कहाँ छिपाती फिरूंगी।
इस बेचारी गौ माता का दूध बेचकर मेरी बच्चियों को दो वक्त का खाना तो मिल जाता है, पर लाला के कर्ज का क्या होगा?
कुछ दिन बाद गीता का सोचना सही ही होता है। जैसे ही कड़ाके की ठंड पड़ने लगती है, सुखिया लाला अपने आदमियों के साथ उनके घर आ धमकता है और कहता है,
कसम तिजोरी की, लाबे बदरी, अब तो मेरा पैसा लौटा दे, पूरे एक महीने की मोहलत दे चुका हूं तुझे।
कुछ और टाइम दे दो लाला, बस ये सर्दी निकल जाए किसी तरह, फिर हम मेहनत मजूरी करके किसी तरह तुम्हारा कर्जा लौटा देंगे।
कसम तिजोरी की, अब लाला कुछ नहीं कर सकता बदरी, या तो कर्जा अदा करो या फिर ये घर खाली कर दो।
घर खाली करने की बात सुनकर गीता के तो जैसे प्राण ही निकल जाते हैं। वह लाला के आगे गिड़गिड़ाने लगती है और कहती है,
लाला, इस कड़कती सर्दी में मैं अपनी बच्चियों को लेकर कहाँ जाऊंगी? लाला, कुछ तो रहम करो।
कसम तिजोरी की, अरे मेरी बला से कहीं भी जाओ, मैंने क्या तेरी बच्चियों को सर्दी से बचाने का ठेका लिया है? चलो बेरंगा, फेंक इनका सामान घर से बाहर और ताला लगा दे कस के।
बद्री और गीता सुखिया लाला की बहुत मिन्नतें करते हैं, मगर निर्दयी लाला उनकी एक नहीं सुनता, उन्हें घर से निकाल ही देता है और वे अपनी गाय को साथ लेकर घर से निकल जाते हैं। कड़कती ठंड में सिर पर गट्ठर लादे गांव से बाहर जाते हैं। बद्री कहता है,
बड़ा निर्दयी निकला सुखिया लाला, भला ऐसी भयंकर ठंड में भी कोई किसी का घर छीनता है।
बापू, जब भगवान ने ही हमारा सहारा छीन लिया तो फिर इंसान से क्या उम्मीद। मैं तो कहती हूँ कि घास फूस इकट्ठा करके कोई झोपड़ी डाल लेते हैं।
हाँ बहू, यही सही रहेगा।
यह कहकर बद्री कुछ बांस काट कर लाता है। गीता और उसकी बेटियां घास फूस इकट्ठा करके लाती हैं। फिर चारों मिलकर एक झोपड़ी बना लेते हैं।
लो बापू, हमारे सिर छिपाने के लिए झोपड़ी तो बन गई है, पर इस गाय का क्या करें, इसे कहाँ रखें?
इसे झोपड़ी के बाहर पेड़ से बांध दे बहू।
जैसे ही रात हुई, भयंकर सर्दी कहर ढाने पर उतर आई और साथ ही सर सर कर ठंडी हवा भी चलने लगी। घास फूस से बनी झोपड़ी में हवा सीधे घुसी चली आ रही थी। बबली बोली,
माँ, मुझे तो बहुत ही ठंड लग रही है।
हाँ, ठंड तो लगेगी ही। देखो तो ठंडी हवा कैसे सरसर करते सीधे झोपड़ी में घुसी आ रही है।
बापू, बस आज की रात काट लो, कल मैं झोपड़ी की दीवारों और छत पर गोबर का लेप चढ़ा दूंगी। गोबर से सारे छेद भर जाएंगे तो हवा अंदर नहीं आ पाएगी। हाँ।
ये भी ठीक रहेगा बहू।
अगले दिन बद्री, गीता और उसकी दोनों बेटियां अपनी गाय का गोबर इकट्ठा करती हैं और सब गांव में घूम घूम कर गोबर इकट्ठा करके लाते हैं। इस तरह बहुत सारा गोबर इकट्ठा हो जाता है और फिर गीता गोबर में कुछ मिट्टी और पानी मिलाकर गाढ़ा घोल बनाती है। गीता उस घोल को झोपड़ी की दीवारों पर लगाती है। इस काम में उसकी दोनों बेटियां बबली और कमली भी उसका हाथ बटाती हैं।
लो मेरी बच्चियों, झोपड़ी की दीवारों पर तो लेप लग गया, बस अब इसकी छत ही बची है। थोड़ा गोबर और इकट्ठा करना पड़ेगा।
तो क्या हुआ बहू, चलो कुछ गोबर और इकट्ठा कर लाते हैं।
वे चारों फिर से गांव से गोबर इकट्ठा करके लाते हैं और गीता बड़ी ही लगन से फिर गोबर का घोल बनाती है और छत पर भी लेप चढ़ा देती है। इस तरह उनका बहुत ही बढ़िया गोबर घर बनकर तैयार हो जाता है। बद्री अपना गोबर घर को देखकर फूला नहीं समाता और कहता है,
अरे वाह बहू, तूने तो कमाल का गोबर घर बना दिया बेटी। अब सर्दी हमें छू भी ना पाएगी।
बबली बोली,
माँ, हमारा गोबर घर तो सच में ही सुंदर बना है।
कमली ने कहा,
माँ, अब तो मुझे सर्दी से कांपना भी नहीं पड़ेगा।
फिर जैसे ही रात होती है वे सब अपने गोबर घर में चैन की नींद सो पाते हैं। गोबर घर अंदर से काफी गर्म था क्योंकि अब उसमें हवा घुस नहीं पा रही थी, मगर उनकी गाय अब भी बाहर सर्दी से कांप रही थी। इसीलिए लेटे लेटे अचानक ही गीता को जब अपनी गाय का ख्याल आया तो वह झट से उठ खड़ी हुई। बद्री ने पूछा,
क्या हुआ बेटी, ऐसे अचानक क्यों उठ गई?
बापू, ऐसी भयंकर सर्दी में हमारी गाय पर क्या बीत रही होगी? वह बेचारी तो ठंड से कांप रही होगी।
मैं तो कहता हूं उसे भी अपने गोबर घर के अंदर ले आओ, आखिर वो भी तो हमारे ही परिवार का हिस्सा है।
गीता ने गोबर घर तो बना लिया था, मगर फिर भी उसके मन में कुछ नया करने की हलचल थी। एक दिन बैठे बैठे ही वह सोचती है,
अगर मैं अपने गोबर घर की दीवारों पर गोबर, बेल, बूटे, फूल, पत्तियां आदि बना दूं तो यह गोबर घर बहुत ही सजा सवरा लगने लगेगा।
यही सोचकर गीता अपनी गाय का गोबर इकट्ठा कर उस गोबर के इस्तेमाल से घर की दीवारों पर तरह तरह की फूल पत्तियां, पक्षी और बेल बूटे बनाती है। उनके बनते ही गोबर घर सच में ही बहुत सुंदर दिखने लगता है। बबली कहती है,
माँ, अब तो हमारा गोबर घर कोठी बंगले से भी सुंदर लग रहा है।
बहू, तुम्हारी कलाकारी देखकर मन खुश हो गया। तुम तो कमाल की कलाकार निकली।
धीरे धीरे गीता के गोबर घर की चर्चा पूरे गांव में होने लगती है और दूर दूर से लोग उसके गोबर घर को देखने के लिए आने लगते हैं। रमन बोला,
वाह जी वाह, कैसा सुंदर गोबर घर है।
क्यों ना हम भी गीता से ऐसे गोबर घर बनवाएं?
क्यों गीता भाभी, हमारे लिए भी ऐसे घर बनाओगी?
हाँ, जरूर बनाऊंगी।
गीता के यह कहते ही गांव के सारे गरीब गोबर इकट्ठा करने में लग जाते हैं। गीता उनकी मदद से सबके लिए गोबर घर बनाती है। फिर कुछ दिन बाद गीता के बनाए गोबर घरों की चर्चा आसपास के शहरों में होने लगती है और एक दिन नंदू नाम का एक सेठ गांव में आता है और कहता है,
वाह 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 वाह, क्या सुंदर गोबर घर बनाया है। What a unique piece of art. ऐसे घर तो कला का बेहतरीन नमूना है।
नंदू सेठ गीता के बनाए गोबर घर देखकर इतना प्रसन्न होता है कि सीधे गीता से मिलने उसके घर पहुंच जाता है और पूछता है,
क्या आप ही गीता हैं?
अ, जी कहिए सेठ, अ, मैं ही गीता हूँ।
देखिए, मैं एक रिजॉर्ट बना रहा हूं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे लिए सौ गोबर घर बनाएं। मैं प्रत्येक गोबर घर बनाने का आपको एक लाख रुपया दूंगा।
यह सुनकर बद्री और गीता की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता। गीता की सोच, लगन और मेहनत उसे फर्श से अर्श पर ले जाती है। वह भी अमीर हो जाती है।